क्या आपने कभी सोचा है कि plaster cutter plaster को तो आसानी से काट देता है लेकिन इंसान के हाथ को कभी क्यों नहीं काटता क्योंकि मेरे हिसाब से तो इसे इंसान के हाथ के दो हिस्से कर देने चाहिए लेकिन ऐसा इसलिए नहीं होता, क्योंकि बाकी कटर्स की तरह प्लास्टर कटर का blade goal-goal नहीं घूमता अब गाली देने से पहले मेरी पूरी बात सुन लो प्लास्टर कटर का blade goal नहीं घूमता, बल्कि तेजी से vibrate करता है इसलिए इस cutter को गुबारी जैसी sensitive चीज पर चलाने से भी गुबारा नहीं फटता और अगर आप इसे इंसान की खाल पर चलाते हो तो खाल इसके साथ साथ वाइबरेट करेगी और बिल्कुल भी नहीं कटेगी